Hello friends, Mala kitchen studio में आपका स्वागत है। आज फिर मैं लेकर आई हूँ आपके लिए कुछ नए आइडियाज़। आई होप आपको ये पसंद आएंगे। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने यहाँ पर ये ट्रांसपेरेंट से पॉलीथीन ले ली है। तो ये वही पॉलीथीन है जिसमें चीनी और हमारा राशन का सामान आता है। तो ये मैंने ली है, अब मैं इसको यूज़ करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले क्या करूँगी, जो ये बीच का ना इसको हाफ पार्ट इसका मोड़ लेंगे। तो ये देखिए डबल कर लिया है मैंने। और अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसके यहाँ पर ना बीच के अंदर इस साइड हम थोड़ा सा कट लगाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पर ये वी शेप का बन गया है कट। इसी तरीके से ना इसके जो ये दो साइड है यहाँ से भी हम इसको कट कर देंगे। तो यहाँ से मैं कट करके दिखा देती हूँ फ्रेंड्स आपको। तो ये देखिए ये भी मैंने कट कर लिया है। और कट करने के बाद ना ये इस तरीके से बन जाएगा। तो मैं आपको इसका अभी यूज़ बताती हूँ, मैं इसको कैसे यूज़ करने वाली हूँ। फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने यहाँ पर अपना ये जयपुरी दुपट्टा लिया है। तो हम क्या करते हैं, अपने जो दुपट्टे होती हैं, महंगी महंगी साड़ियाँ होती हैं, हम उन्हें हैंगर में हैंग करके अलमारी में लगा देते हैं। लेकिन क्या होता है कि कुछ दिनों के बाद ना उनके ऊपर धूल मिट्टी जम जाती है। तो आप क्या कीजिए, इस तरीके से अपनी महंगी महंगी साड़ी या दुपट्टों या सूट को इस तरीके से हैंगर में हैंग कर लीजिए। और ये जो और जो ये पॉलीथीन हमने कट करी है ना, इस तरीके से मैं इसके अंदर ये हैंगर को अच्छे से सेट कर लूँगी। तो आप भी ऐसे कर लीजिए, तो ये इसका एक कवर बन जाएगा। तो मैं आपको ये हैंग करके दिखाती हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना सुंदर हमारा ये इस दुपट्टे का एक कवर बनके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, ऐसे नेक्स्ट टाइम से आप पॉलीथीन जो ट्रांसपेरेंट्स होती हैं उन्हें फेंकें ना, उसमें बस ऐसे दो कट लगाइए और अपने महंगे कपड़ों को ऐसे सेव कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, ये कैसा लगा ये आइडिया? अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट आइडिया पे। फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने ले लिए हैं यहाँ पर सब्जी की पॉलीथीन्स, जिन्हें हम बेकार समझकर ऐसे ही फेंक देते हैं। तो आज मैं आपको इससे एक बढ़िया सा आइडिया बताने वाली हूँ। आई होप आपको वो पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर इस तरीके से ये पॉलीथीन ले लेंगे और जो इसके ऊपर के हैंडल होते हैं ना, उनको मैं कैंची से कट कर दूँगी। तो इस तरीके से आप पॉलीथीन के पहले हैंडल्स जो होते हैं उनको कट कर लीजिए। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, कैंची से ना इसकी दोनों साइड से ऐसे कट लगा लेंगे। जहाँ से ये अंदर से मुड़ी होती है ना पॉलीथीन, वहाँ से मैं इसको कट कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताना आपको ये आइडियाज़ कैसे लगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने यहाँ पर दोनों तरफ से कट कर लिए हैं।
और अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, कट करने के बाद ना इस पॉलीथीन को जैसे ये साइड से मुड़ी हुई है ना, इसी तरीके से ना इसको मोड़ कर हमें इसको अच्छे से ऐसे सेट कर लेना है। जैसे नीचे की साइड से भी मुड़ी हुई है तो उसको भी अच्छे से सेट कर लेंगे और ऊपर से इसको भी इसी तरीके से सेट करके मैं इसको रख लूँगी। तो इस तरीके से मुझे पाँच छः थैलियाँ ऐसी पॉलीथीन कट कर लेनी है। तो आपको मैं सारी पॉलीथीन कट करके दिखा देती हूँ। फ्रेंड्स ये देखिए मैंने सारी की सारी पन्नियाँ ऐसे कट करके निकाल ली है और उनको अंदर से भी ना सेट कर लिया है। अब क्या करूँगी मैं, इस तरीके से ना एक कपड़ा ले लेंगे। तो आप टॉवल ले सकती हैं या फिर कोई भी ऐसे कपड़ा ले लीजिए और उसको इस तरीके से काट कर लंबा सा निकाल लीजिए। तो ये कप एक लंबा पीस मैंने कट करके निकाल लिया है और उसको ना ऊपर से इस तरीके से इसका हाफ पार्ट है ना मोड़ लेंगे। तो ये दिखा रही हूँ मैं आपको, ये देखिए इस तरीके से पीछे से मैंने इसका हाफ पार्ट ना मोड़ लिया है। और अब क्या करेंगे, जो हमारी पॉलीथीन है ना हम उसको लेंगे और इस तरीके से ना इसके ऊपर रखेंगे। और फ्रेंड्स इस तरीके से ना रख के ना हम क्या करेंगे, इसको ना सिलाई करेंगे। तो आप चाहो तो इसके ऊपर सेफ्टी पिन भी लगा सकते हो, लेकिन मैं इसको सिलाई करके ही दिखा रही हूँ ताकि ये अच्छे से मजबूती से टिक जाए। तो इस तरीके से आप सिलाई लगा लीजिए। ये सिलाई तो मैंने लगा दी है। तो इसी तरीके से ना हम जितनी भी पॉलीथीन होगी हम सिलाई लगाते जाएंगे, एक पॉलीथीन के नीचे दूसरी पॉलीथीन को लगाकर। तो सारी मैं लगाकर आपको दिखा देती हूँ फ्रेंड्स, ऐसे ही आपको लगानी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने जितनी भी पॉलीथीन थी ना मैंने सारी सेट कर ली है और उनके ऊपर सिलाई भी लगा दी है। अब फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, जो ऊपर हमने कपड़ा छोड़ा था ना, मैं उसको दिखाती हूँ, रुक जाओ आप। ये देखिए कितनी सारी सब पॉलीथीन मैंने इसमें लगा ली है। तो ये जो ऊपर हमने कपड़ा छोड़ा था ना, इसके लिए क्या करेंगे, हम लेंगे एक हैंगर और इस कपड़े को इसके अंदर इस तरीके से लगाएंगे। और पीछे से है ना जो कपड़ा छोड़ छोड़ा है उसको भी है ना अच्छे से सेट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने इसको सेट कर लिया है। और अब मैं क्या करूँगी, जो ये हैंगर है ना ऊपर, तो इस कपड़े को ना अच्छे से हम सिलाई कर लेंगे। तो मैं तो हाथ सुई धागे से ही इसको सिल रही हूँ, आप चाहो तो सिलाई मशीन से भी इसको सिल सकते हो या फिर यहाँ पर आप सेफ्टी पिन भी लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स मैं तो इसको मजबूत बनाना चाहती हूँ तो इसलिए हाथ की सिलाई ही कर रही हूँ। तो इस तरीके से हम सिलाई कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड मैंने सिलाई भी कर ली है इसके ऊपर। तो फ्रेंड्स क्या करूँगी, जो ये पीछे कपड़ा निकल रहा है ना, इसको भी मैं सिलाई से सिल दूंगी इस कोने को, और इसी तरीके से मैं दूसरे कोने को भी सिल दूंगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो कपड़ा लिया है ना, ये थोड़ा सा मेरे से ज़्यादा चौड़ा कट गया है। आप जब बनाओ ना तो पॉलीथीन के नाप का ही काट के निकाल लेना, तो जी और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से ये हमारा बनकर तैयार हो गया। चलो मैं इसका अभी यूज़ बताती हूँ कैसे यूज़ करूँगी।
ये देखिए फ्रेंड्स, इसके अंदर मैंने अपने छोटे बेटे के शूज़ और स्लीपर और सैंडल्स रख दी है। तो आप इस तरीके से यहाँ से साइड से खोलिए और चप्पलें जूते जो भी है आप इसमें इस तरीके से रख दीजिए। तो फ्रेंड्स, आपको पता ही है कि जो हमारे घर में छोटे बच्चे होते हैं वो अपनी इन जूते चप्पलों का ध्यान नहीं रखते, जब उनका मन करता है वो इधर उधर रख देते हैं। तो इस तरीके से जब आप उन, उनके सामने ऐसे ऑर्गेनाइज़र बनाकर रखोगे ना तो उनको आदत भी बनेगी अच्छे से अपने शूज़ रखने की। तो ये ऑर्गेनाइज़र आपको कैसा लगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और इस तरीके से आपके ये जो चप्पलें जूते हैं ना, ये खोएंगे भी नहीं और एक और एक साथ आपको सारे इकट्ठे मिल भी जाएंगे। I hope friends आपको मेरे आज के आइडियाज़ ज़्यादा पसंद आएंगे, तो प्लीज़ इनको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट आइडिया पे। मेरा जो नेक्स्ट आइडिया या टिप कह लो आप उसे, इस तरीके से ये डस्टर जो उठाने वाला डस्टर होता है ना, इसको लेकर है। तो जब कभी हम इसको नया ख़रीद कर लेकर आते हैं ना तो ये बिल्कुल साफ़ होता है, लेकिन जैसे जैसे हम इसको यूज़ करते जाते हैं तो ये गंदा होता जाता है। तो फ्रेंड्स, ये हमारा जो डस्टर उठाने वाला डस्टर अगर ऐसे ही साफ़ रहे आप चाहते हो तो इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी टिप बता रही हूँ। I hope आपको ये पसंद आएगी। तो इस तरीके से आप क्या कीजिए, ये जो पॉलीथीन होती है ना जिसमें सब्जियाँ लेते हैं और हमें फेंक देते हैं उसको ऐसे सम, बेकार समझकर, इस तरीके से इसको पहना दीजिए इस तरीके से, ये देखिए। और फिर क्या कीजिए फ्रेंड्स, जितना भी कूड़ा करकट हो वो सारा इसमें इकट्ठा कर लीजिए। और फ्रेंड्स अब क्या करेंगे हम, इस तरह पॉलीथीन के अंदर लगाने के बाद है ना सारा कूड़ा इसमें इकट्ठा कर लेंगे और इसको ना इस तरीके से हल्का हल्का बाहर की साइड मोड़ेंगे और जितना भी कूड़ा करकट होगा ना वो इस तरह से इस पॉलीथीन के अंदर आ जाएगा। और क्या करेंगे, इकट्ठा करने के बाद इसमें गांठ लगाएंगे और इसको हम फेंक देंगे। तो इससे हमारे दो काम होंगे, जो ये पॉलीथीन है वो भी यूज़ हो जाएगी और ये जो हमारा डस्टर है वो भी क्लीन रहेगा और गंदा भी नहीं होगा। तो फ्रेंड्स ये आइडियाज़ आपको कैसे लगे, I hope पसंद आए होंगे आज के आइडियाज़। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट यूज़फुल वीडियो में। Thank you for watching, bye bye friend.